नमस्कार दोस्तों, सफलता सच में किस्मत और मेहनत का संगम होता है। नमस्कार दोस्तों, राधे राधे। स्वागत है आपका अपने YouTube channel KB Rashifal में। आज हम बात करने जा रहे हैं कुंभ राशि वालों की। कुंभ राशि वालों का 17 जून दिन शनिवार कैसा रहने वाला है, उन्हें आने वाले समय में किन किन चीज़ों से सावधान रहना होगा और कुंभ राशि वालों को आने वाले समय में वो कौन-कौन सी खुशखबरियां मिलने वाली है। तो दोस्तों, आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कुंभ राशि वालों का पारिवारिक जीवन कैसा रहेगा, उनका बिजनेस व्यापार कैसा चलेगा, उनका प्रेम संबंध कैसा रहेगा और साथ ही साथ उनका स्वास्थ्य कैसा रहेगा। तो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में आज का संपूर्ण राशिफल बताएंगे। अगर दोस्तों आपकी भी कुंभ राशि है तो इस वीडियो को पूरा देखें। दोस्तों, आज शनिवार है, शनिदेव महाराज का दिन है। दोस्तों, कमेंट में जय शनिदेव महाराज जरूर लिखना। दोस्तों, वीडियो को लाइक करें और अगर आप चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पर सिलेक्ट करें। आप बात करते हैं दोस्तों आज के पंचांग की। आज का पंचांग है 17 जून 2023 दिन शनिवार। आज की तिथि है चतुर्दशी। आज का नक्षत्र है रोहिणी नक्षत्र। पक्ष चल रहा है कृष्ण पक्ष। दोस्तों, आज सूर्यदेव उदय होंगे सुबह पाँच बज के पच्चीस मिनट पे। सूर्यदेव अस्त होंगे शाम सात बज के बाईस मिनट पे। दोस्तों, आज का शुभ समय सुबह ग्यारह बज के तिरपन मिनट से दोपहर बारह बज के उनचास मिनट तक रहेगा। अगर दोस्तों कोई शुभ काम करना है तो इसी समय करें, आपके लिए शुभ रहेगा। और साथ ही साथ आज का अशुभ समय दोपहर तीन बज के सैंतीस मिनट से शाम चार बज के चौंतीस मिनट तक। दोस्तों, आज आपका लकी नंबर है नौ और लकी कलर है येलो। अब बात करते हैं दोस्तों आज के चाणक्य नीति ज्ञान के बारे में। चाणक्य जी कहते हैं, अगर ये गुण पुरुष में हो तो उनकी स्त्री रहती है सबसे भाग्यशाली। जी हाँ दोस्तों, एक पुरुष में सतर्कता का गुण होना चाहिए। वह अपने परिवार, परिवार की स्त्री और अपने कर्तव्य को लेकर सतर्क रहे तो उसके जीवन में कभी परेशानियां भटकेंगी तक नहीं।
पुरुष को हमेशा अपने दुश्मनों से सतर्क रहना चाहिए। दोस्तों, एक स्त्री हमेशा वफादार इंसान को प्यार करती है। जिस प्रकार मालिक कुत्ते के प्रति और कुत्ता मालिक के प्रति वफादार होता है, उसी प्रकार पुरुषों को भी अपने परिवार को अगर कलह से दूर सुख शांति से रखना है तो उसको भी वफादार होना होगा। तो दोस्तों, आज का चाणक्य नीति ज्ञान आपको पसंद आया हो तो एक लाइक जरूर कर देना। अब बात करते हैं दोस्तों आज के कुंभ राशि फल के बारे में, कैसा रहेगा आपका आज का दिन, आइए जानते हैं। तो दोस्तों, आप खुद को ऊर्जा से सरोबार महसूस करेंगे, लेकिन काम का बोझ आप में खींच पैदा कर सकता है। आज आपको अपने भाई या बहन की सहायता से धन लाभ होने की संभावना है। प्रभावशाली और महत्वपूर्ण लोगों से परिचय बढ़ाने के लिए सामाजिक गतिविधियां अच्छा मौका साबित हो सकती है। आपकी मुलाकात एक ऐसे दोस्त से होगी जिसे आपका ख्याल है और आज जो आपको समझ सकता है। अपनी बौद्धिक क्षमताओं का इस्तेमाल अपने हित में करें। इसकी मदद से आप पेशेवर योजनाओं और नए विचारों को पूरा कर सकते हैं। बातों को सही तरीके से समझने का आज आपको प्रयास करना चाहिए, नहीं तो इसकी वजह से आप खाली समय में इन्हीं बातों के बारे में सोचते रहेंगे और अपना समय बर्बाद करेंगे। आप अपने जीवन साथी के प्यार की मदद से जिंदगी की मुश्किलों का आसानी से सामना कर सकते हैं। साथ ही आपको बताएं, बिल्डर्स, इमारतों या साइडों से जुड़े कुछ लोग अपने चारों तरफ सकारात्मक माहौल की वजह से आज उत्साहित रहेंगे। केयर टेकर या मां की तरफ की कोई स्त्री आपके कैरियर की ग्रोथ में आपकी सहायता कर सकती है, परंतु यह दिन आपके लिए कुछ खास लेकर आया। आज आप जीवन में उतार और चढ़ाव दोनों महसूस करेंगे। अपनी इच्छाओं को पूरा करने के लिए आपको अपनी नीतियों और सौदों को फिर से व्यवस्थित करने की आवश्यकता है। नौकरी में किसी अप्रत्याशित घटना की संभावना है। मौके का फायदा उठाएं और एक समय में एक ही कार्य करें। दोस्तों, आज आप अधिकतर समय माँ के साथ या घर पर व्यतीत करेंगे। अपने पार्टनर के दोस्तों उपेक्षा ना करें, क्योंकि यह रिश्ता ही उसके लिए सब कुछ है और वो आपके लिए कुछ भी कर सकता है। घरेलू मामले, याददाश्त में कमी या पिता पर आई समस्याएं आपको बेचैन कर सकती हैं। आप यह बात अच्छे से जानते हैं कि अपने जाने मन का हाथ थामकर सारा जहां आप जीत सकते हैं।
आपकी भावनाएं आज आप पर हावी होंगी, जिससे कुछ उदासीन महसूस करेंगे। कुछ समय अपने और अपने स्वीटियों के बीच की गलतफहमियों को दूर करने में व्यतीत करें। यह समय मुश्किल जरूर है, किंतु समय हमेशा एक सा नहीं रहता। साथ ही आपको बताएं, आपके सामने इन दिनों कुछ नई चीजें आई हैं। अपने सामने आने वाली चुनौतियों का सामना करने के लिए तैयार रहें। पूछे गए प्रश्नों का जवाब दें। आपको अभी और भी प्रयास करने हैं और इससे आपकी तरक्की की नींव मजबूत होगी। इन सब के बीच स्वयं को तरोताजा करना और खुश रखना ना भूलें। अब बात करें दोस्तों आपके लव लाइफ की, आपका प्रेम जीवन कैसा रहेगा, आइए जानते हैं। तो दोस्तों, आपको बहुत दिनों से जिसका इंतजार था वो आपके करीब है। आप बहुत दिनों से जो कल्पनाएं कर रहे थे आज वे सच साबित हो सकती हैं। आप इस संबंध में गंभीरता से आगे बढ़ेंगे और यह सामान्य से कहीं अधिक आगे जाएगा। आपको इस संबंध को बनाए रखने के लिए जिंदगी को बेहतर बनाने के अन्य अवसरों को छोड़ना पड़ सकता है। अब बात करें दोस्तों आपके आज के व्यापार और कैरियर की। दोस्तों, आप आगे बढ़ रहे हैं, वहीं लोग आपको नीचे खींचने की कोशिश कर सकते हैं, इसीलिए मौखिक विवाद में ना फंसे। आप प्रयास करें, आपका कार्य बोले। आप एक ऐसी स्थिति में पहुंच जाएंगे जहां से आपको नीचे ढकेलना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन होगा। अपने सहयोगियों और अधीनस्थों के साथ सौहार्दपूर्ण बनाए रखें और मधुर वाक्यों का प्रयोग करें। तो दोस्तों, ये था आज का कुंभ राशि का राशिफल। रोज के कुंभ राशि देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ऑल पर सिलेक्ट करें। आपका दिन शुभ हो। नमस्ते दोस्तों, राधे कृष्ण।